आप सभी का स्वागत है। गन्ने की सी ओ पंद्रह जीरो तेईस की ये स्प्रिंग की रेटून है, यानी बसंत काल की रेटून है, पेड़ी है। और इसके पीछे थोड़ा सा आपको वीडियो दिखाई पड़ेगा जो पौधा गन्ना भी पंद्रह जीरो तेईस का लगा हुआ, उसमें कुछ गन्ना ऐसा भी है जो चौदह दो सौ एक है और तेरह दो सौ पैंतीस का भी लगा हुआ है। किसान भाइयों, इस समय मई का महीना चल रहा है, इसमें हम गन्ने में क्या करें जिससे कि हमारी अच्छी ग्रोथ हो, साथ में जो टिलर्स हैं वह मिलेबल केन के रूप में परिवर्तित हो सकें, उनका वज़न यानी हमको मिल सके। ये ज़रूरी है कि गन्ने की गुड़ाई आप ज़रूर करें। गन्ने की गुड़ाई करने से जो पुरानी जड़ें होती हैं, ख़ासतौर से रटून में, वो छट जाती हैं और इसके बाद नई जड़ निकलती हैं, जिससे नमी का शोषण और पोषक तत्वों का जो अवशोषण है, एब्जॉर्प्शन है सॉइल से, ज़मीन से, वह तेज़ी से होता है। किसान भाइयों, ये ज़रूर ध्यान रखें, चूँकि गर्मी का महीना है, पहले गुड़ाई करने से पहले आप खेत की सिंचाई ज़रूर कर दें। इस प्लाट की अभी पहले सिंचाई की गई है, उसके बाद इसमें खाद का प्रयोग किया गया है। खाद में बहुत ज़्यादा खाद का प्रयोग ना करें। एक एकड़ का जो आपका प्लाट हो उसमें आप 50 किलोग्राम तक सिंगल सुपर फास्फेट प्रयोग कर सकते हैं। एक एकड़ में बहुत ज़्यादा यूरिया का प्रयोग ना करें, डेढ़ बैग यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं और साथ ही में बायोवीटा का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप इसके बाद गोबर की खाद में मिला करके ट्राइकोडर्मा डालना चाहते हैं तो उसको डाल सकते हैं। हाँ, अब दूसरा जो स्टेप आता है, ये सब डालने के बाद अगर आपको कोराजन डालनी है उसको भी डाल दें। फिर खेत की सिंचाई के बाद खेत की गुड़ाई कर दें। गुड़ाई करने से फ़ायदे हैं, गुड़ाई कर सकते हैं, छोटा ट्रैक्टर चला सकते हैं या जो रोटरी टिलर है उसको चला सकते हैं। गुड़ाई करने से क्या फ़ायदा है, एक तो जो पुरानी जड़ें हैं वो छट जाती हैं, जो खरपतवार हैं वह ख़त्म हो जाते हैं, और दूसरा जो सबसे बड़ा फ़ायदा होता है, चूँकि आपने सिंचाई की होती है और खाद डाली होती है, खाद मिल जाती है और साथ ही में सॉइल मल्च तैयार हो जाता है। सबसे महत्वपूर्ण है कि सॉइल मल्च तैयार हो जाता है, जिससे इवापोरेशन से सॉइल मॉइस्चर का लॉस नहीं होता है, साथ ही में नए वीड नहीं निकल पाते हैं और एरेशन बेहतर रहता है, जिससे जड़ों का विकास अच्छा होता है और टिलरिंग भी होती है। यही नहीं, जो टिलर्स पहले से बने हैं उनकी मोटाई अच्छी हो जाती है। किसान भाइयों, एक ये तरीका है। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि आप फोलियर एप्लीकेशन, यानी जो गन्ने की पत्तियों हैं इनके ऊपर अगर स्प्रे करते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट खासतौर से पेड़ी गन्ने में देखे गए हैं, पौधे गन्ने में देखे गए हैं।
क्या करना है, एनपीके जो वाटर सॉल्युबल है एनपीके, उसका आप स्प्रे कर सकते हैं। कभी भी स्प्रे करें, डेढ़ से दो परसेंट से ज़्यादा मात्रा मात्रा का स्प्रे ना करें। यानी अगर सौ लीटर पानी आपके खेत में लगता है तो उसमें केवल दो प्रतिशत एन पी के के घोल का स्प्रे करें। एक घोल आप यूरिया फास्फेट का कर सकते हैं और आखिरी का जो घोल है वह पोटास का स्प्रे कर सकते हैं। पोटास का एक अहम रोल है कि पत्तियों में टर्गर प्रेशर बनाए रखता है, यानी फ्लैसिड रहती हैं पत्तियां, जिससे उनका जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया है वह बेहतर तरीके से चलती है। और साथ ही में अगर ज़्यादा पानी खेत में लगा है, वाटर लाइन को सह सकता है पौधा। अगर आपके यहाँ वाटर स्ट्रेस भी खेत में है, यानी पानी की कमी भी होती है, उसको सह सकता है। और साथ ही में अगर कीड़े मकोड़े आपके खेत में लगें तो उनको भी यह बहुत आसानी से सह सकता है। हमने ड्रेंचिंग के विषय में आपको पहले बताया है, उसको अगर इसके साथ जोड़ कर देखें तब आप जो गन्ने की एक तरीके से मैनेजमेंट है उसको आप कर पाएंगे। ये जो बीच का स्थान आप खाली स्थान देखते हैं, इसको जब ये गन्ना आपका पूरी तरीके से टिलरिंग हो जाए और गन्ना अच्छा हो जाए, इसके बाद आप बीच में एक नाली बना सकते हैं और नाली में पानी लगाएं। चूँकि जब गन्ना बड़ा हो जाता है तो इसकी जड़ें बाहर तक आ जाती हैं, पानी आप बाहर लगाएंगे और गन्ने की जड़ों के पास तक आसानी से जो हमारी जड़ें हैं वो तने तक उसको ले पाएंगी। चूँकि जाइलम जो टिश्यूज़ होते हैं वो पानी कहीं भी हो ऊपर तक पौधा पौधे के ऊपर तक पहुंचा देते हैं, बड़े बड़े पौधों में भी पहुंचा देते हैं। तो ये एक अच्छा तरीका है। जब आप बीच में पानी लगाएंगे तो गन्ने की जो पत्तियां हैं नीचे हिस्से की, वह एक तो हरी बनी रहेंगी, पीली नहीं पड़ेंगी, और दूसरा ये फ़ायदा होगा गन्ने के तने के पास हमेशा एरेशन बना रहेगा। चूँकि तने के पास आप हमेशा गुड़ाई नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर इस मेथड को अपनाते हैं तो एरेशन आप बनाए रख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।